नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। दूरदर्शन Samachar आप देख रहे हैं और देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों को लेकर हाजिर हूं मैं कृतिका। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे, सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। अरविंद केजरीवाल रिहाई के लिए करना होगा इंतजार। सुप्रीम कोर्ट ने ईडी की गिरफ्तारी के खिलाफ दायर याचिका में दी अंतरिम जमानत, लेकिन जेल से बाहर आने का रास्ता साफ नहीं। सीबीआई केस में जेल में ही बने रहेंगे अरविंद केजरीवाल। कर्नाटक के पूर्व मंत्री और कांग्रेस नेता बी नागेंद्र की बड़ी मुश्किलें। वाल्मीकि निगम घोटाले मामले में ईडी ने लिया हिरासत में। बैंक खाते से एक सौ सतासी करोड़ रुपए का अनाधिकृत स्थानांतरण का आरोप। महाराष्ट्र में विधान परिषद की 11 सीटों के लिए वोटिंग जारी, 12 उम्मीदवार चुनावी मैदान में। महायुति और महाविकास अघाड़ी के बीच अहम मुकाबला। दिल्ली में बिजली बिल के खिलाफ भाजपा का हल्ला बोल, जनता से लूट के खिलाफ सचिवालय पर प्रदर्शन। भाजपा ने की सीएम केजरीवाल के इस्तीफे की मांग। मुंबई में भारी बारिश को लेकर आज और कल के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी। वहीं यूपी में बाढ़ से बिगड़े हालात, प्रदेश भर में आज आंधी तूफान के साथ बिजली गिरने का अलर्ट। बिहार में भी भारी बारिश के लिए ऑरेंज अलर्ट। नेपाल की संसद में प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड आज करेंगे विश्वास मत का सामना। विश्वास मत से पहले विपक्षी दलों में नेपाली कांग्रेस और सीपीएन-यूएमएल ने अपने सदस्यों के लिए व्हिप किया जारी। और खेल की खबरों में विंबलडन में पुरुष एकल के सेमीफाइनल में मेदवेदेव, अल्कराज और जोकोविच मुसेटी के बीच मुकाबला आज। वहीं इटली की जैस्मिन पाओलिनी और चेक गणराज्य की बारबोरा क्रेजिकोवा ने महिला एकल में के फाइनल में बनाई अपनी जगह। और चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले सीधा रुख करते हैं इस वक्त तिरुवनंतपुरम का, जहां केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल विझिंगम इंटरनेशनल सीपोर्ट पर ट्रायल रन के उद्घाटन कार्यक्रम को संबोधित कर रहे हैं।
4,000 crores in the state of Kerala. Out of these, 19 projects worth more than rupees 5,300 crores have been completed and the rest are under various stages of implementation. As per the Container Port Performance Index of World Bank, our ministry's major port in Kerala, Cochin Port Authority, today ranked among 9 Indian ports listed in the top 100 ports of the world.
Our ministry's highly reputed shipyard in Kerala, Cochin Shipyard Limited, is begging increasing number of international as well as domestic order in the most modern segment of shipping vessel. The new dry dock and international ship repair facility at CSL inaugurated by Honorable PrimeMinister recently would exponentially boost revenue generation and employment opportunities in Kerala. We are all geared up to achieve the objective set by our Honorable PrimeMinister Shri Narendra Modi ji, and India would soon be one of the top three economies in the world. On this occasion, when the Vizhinjam port is all set to receive the first mothership, I once again congratulate Kerala government and the Chief Minister of Kerala for this achievement. I also congratulate the Adani Group for their commitment and perseverance to attain this remarkable feat of developing such an excellent port in Kerala. I am confident that the performance of the Vizhinjam port will set new benchmark at par with the best in the world and will help position the country on the top of the global maritime map. Nani, Namaskaram, Jai Hind.
तो आपको बता दें कि केरल में पहला मदरशिप सैन फर्नांडो का स्वागत किया गया, जहां पर ट्रायल रन के उद्घाटन कार्यक्रम में सर्बानंद सोनोवाल अपना संबोधन दे रहे थे। और इसी के साथ चलिए खबरों में आगे बढ़ेंगे, जहां इसी बीच इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है देहरादून से, जहां समान नागरिक संहिता की पूरी रिपोर्ट आज जारी की जाएगी। दरअसल यूसीसी की पूरी रिपोर्ट जो है उसे आज आम लोगों के लिए उपलब्ध हो सकेगी, आम लोग भी उसे पढ़ सकेंगे। सरकार ने इस रिपोर्ट को पब्लिक डोमेन में उपलब्ध कराने का अहम निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने आपको बता दें कि अक्टूबर के महीने में इसे उत्तराखंड में लागू करने का ऐलान किया है। सरकार ने अभी तक इस रिपोर्ट के मुख्य अंश ही जारी किए थे, लेकिन अब ये जो पूरी रिपोर्ट है उसे आज आम जनता के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। साथ ही आपको बता दें कि शुक्रवार को ये संपूर्ण रिपोर्ट जन जन सामान्य के लिए उपलब्ध हो पाएगी। धामी सरकार ने 27 मई 2022 को यूसीसी का जो पूरा ड्राफ्ट है वो तैयार करने के लिए कमेटी बनाई थी, जिसमें रिटायर्ड जस्टिस रंजना देसाई की अध्यक्षता में 5 सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया था। इस कमेटी ने 43 जनसंवाद कार्यक्रम और तमाम माध्यमों से 2.33 लाख लोगों से सुझाव लिए थे इस रिपोर्ट को बनाने के लिए, जिसके बाद 2 फरवरी 2024 को कमेटी ने सरकार को यूसीसी की पूरी रिपोर्ट सौंपी थी, जिसके बाद में 11 मार्च को राष्ट्रपति ने भी यूसीसी विधेयक पर मोहर लगा दी थी। तो ये बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। तो जो यूसीसी रिपोर्ट है वो अब आज आम लोगों के लिए भी उपलब्ध हो जाएगी। हालांकि अभी तक अगर देखा जाए तो सरकार ने जो है वो कुछ अंश जो है इसकी, जो कुछ नियम है वही लोगों तक पहुंचाए थे, वही जारी किए गए थे, लेकिन अब ये पूरी रिपोर्ट जो है वो लोगों के सामने आज होगी।
वहीं उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने यूसीसी रिपोर्ट को सार्वजनिक किए जाने का स्वागत किया है। मुख्यमंत्री ने समान नागरिक संहिता यूसीसी समिति की आज जारी होने वाली इस रिपोर्ट पर राज्य की जनता को बधाई दी और कहा कि राज्य में यूसीसी कानून लागू होने के बाद कानूनों में कई जटिलताएँ सरल हो जाएँगी और लोगों को आसानी से न्याय मिल पाएगा। क्या कुछ कहा उन्होंने, आपको सुनवाते हैं।
राज्यवासियों ने जिस काम के लिए हमको चुना था, मैं उत्तराखंड की जनता को बधाई देता हूँ कि निश्चित रूप से यूसीसी यहाँ लागू होने के बाद अनेक जो कानूनों में आज जटिलताएँ हैं वो सरल होंगी, आसानी से लोगों को न्याय मिल पाएगा, सबके लिए एक जैसी व्यवस्था लागू होगी।
और वहीं अब बात करते हैं दिल्ली की, जहाँ अरविंद केजरीवाल को रिहाई के लिए अभी थोड़ा और इंतजार करना होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ईडी की गिरफ्तारी के खिलाफ दायर याचिका में केजरीवाल को अंतरिम जमानत तो दे दी है। अदालत ने इस मामले को तीन सदस्यीय बड़ी बेंच को भेज दिया है। पीएमएलए कानून के तहत गिरफ्तारी की वैधता की जाँच बड़ी बेंच अब करेगी। तो वहीं सीबीआई के मामले में अरविंद केजरीवाल अभी जेल में ही रहेंगे, लेकिन जेल से बाहर आने का रास्ता अभी साफ नहीं हुआ है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल सीबीआई केस में जेल में ही बने रहेंगे। तो जेल से बाहर आने के लिए अभी फिलहाल अरविंद केजरीवाल को और थोड़ा इंतजार करना होगा। और इसी के साथ इस फैसले से जुड़ी हुई पाँच बड़ी बातों पर भी एक नजर डाल लेते हैं। तो आपको बता दें कि इस फैसले की पाँच बड़ी बातें जो हैं, गिरफ्तारी जरूरी या नहीं, इसको देखना होगा। ईडी केस में फिलहाल अंतरिम जमानत जरूर अरविंद केजरीवाल को आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मिल चुकी है। सुनवाई चलने तक अरविंद केजरीवाल को ये जमानत दी गई है, लेकिन ये जमानत जो है वो ईडी मामले में दी गई है। इस याचिका को साथ ही बड़ी बेंच को भी भेज दिया गया है। अब आगे की जो सुनवाई है वो बड़ी बेंच में होगी। जाँच अधिकारी के फैसले को जांचा जाएगा कि ये गिरफ्तारी वैध थी या नहीं, गिरफ्तारी जरूरी थी या नहीं। तो ये इस पूरा जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो फैसला सुनाया गया उसकी जो पाँच बड़ी बातें हैं वो आपको बता रहे हैं। और वहीं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की अखिल भारतीय प्रांत प्रचारक बैठक संघ बैठक आज रांची में आरंभ हुई है। ये बैठक चौदह जुलाई तक चलेगी। इस बैठक में सर संघ चालक डॉक्टर मोहन भागवत, सरकार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले के साथ सभी सह सरकार्यवाह, सभी प्रांतों के प्रांत प्रचारक तथा सह प्रांत प्रचारक एवं क्षेत्र प्रचारक व सह क्षेत्र प्रचारक एवं सभी कार्य विभागों के अखिल भारतीय अधिकारी तथा संघ प्रेरित विविध संगठनों के अखिल भारतीय संगठन मंत्री भी उपस्थित रहेंगे, उपस्थित हैं। और साथ ही इस बैठक में इस वर्ष हुए संघ शिक्षा वर्गों तथा कार्यकर्ता विकास वर्गों के वृत्त व समीक्षा संघ शताब्दी कार्य विस्तार योजना की अभी तक हुई प्रगति, सामाजिक परिवर्तन के पाँच विषयों के अनुभवों का आदान प्रदान तथा वर्तमान परिदृश्य के संदर्भ में भी चर्चा हो रही है।
और आगे बढ़ते हुए बात कर्नाटक की करेंगे, जहाँ कर्नाटक में करोड़ों रुपए के वाल्मीकि कॉरपोरेशन घोटाले के मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने कांग्रेस नेता पूर्व मंत्री बी नागेंद्र को हिरासत में लिया है। बी नागेंद्र को आगे की पूछताछ के लिए बेंगलुरु स्थित ईडी कार्यालय लाया गया। ईडी ने बी नागेंद्र को बेंगलुरु स्थित उनके घर से हिरासत में लिया है। निगम के चौरानवे करोड़ रुपए का अवैध उपयोग किया गया। इससे पहले प्रवर्तन निदेशालय ने बुधवार को कर्नाटक महर्षि वाल्मीकि अनुसूचित जनजाति विकास निगम लिमिटेड में कथित अनियमितताओं से जुड़ी धन शोधन जांच के तहत कर्नाटक के पूर्व मंत्री और कांग्रेस नेता बी नागेंद्र और विधायक बी दहाल के परिसरों सहित चार राज्यों में छापेमारी की थी। अभी पूरा घोटाला क्या है वो भी आपको बता देते हैं। दरअसल कर्नाटक महर्षि वाल्मीकि अनुसूचित जनजाति विकास निगम लिमिटेड में घोटाले का ये पूरा मामला है और ये मामला तब सामने आया जब इसके लेखा अधीक्षक चंद्रशेखरन 26 मई को शिवमोगा में मृत मिले थे। चंद्रशेखर ने अपने कथित सुसाइड नोट में निगम के यूनियन बैंक के बसंत नगर शाखा वाले खाते से एमजी रोड शाखा वाले खाते में एक करोड़ रुपए का अनधिकृत हस्तांतरण किया का दावा किया था और इस एक करोड़ रुपए में से चौरानवे दशमलव नौ करोड़ रुपए की गैर कानूनी तरीके से अन्य बैंक खातों में हस्तांतरित किए गए, जबकि इसमें से पांच करोड़ रुपए वापस जमा कर दिए गए। आरोप यह भी है कि अनुसूचित जनजाति कल्याण मंत्री रहे बी नागेंद्र ने निगम के चौरानवे दशमलव नौ करोड़ रुपए का खाता एमजी रोड स्थित यूनियन बैंक की शाखा में खोलने के लिए उन पर दबाव डाला था। इस मामले में एसआईटी निगम के प्रबंध निदेशक जेबी पद्मनाभ से भी पहले भी पूछताछ कर रही है। इस बार पता चला है कि यह अवैध कार्य नागेंद्र के निर्देश पर किया गया था। राज्य सरकार ने इसकी जांच के लिए एसआईटी गठित की है, तो वहीं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की शिकायत के आधार पर केंद्रीय जांच ब्यूरो भी इसकी जांच कर रहा है। और वहीं अब बात महाराष्ट्र की, जहां विधान परिषद की 11 सीटों के लिए वोटिंग लगातार जारी है और विधान परिषद की 11 सीटों के लिए 12 उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं। वोटों की गिनती शाम पांच बजे की जाएगी। आपको बता दें कि महायुति और महाविकास अघाड़ी के बीच ये अहम मुकाबला है। क्रॉस वोटिंग के डर से महाराष्ट्र में रिजॉर्ट पॉलिटिक्स भी शुरू है और सभी पार्टियों ने अपने अपने विधायकों को कब्जे में लेना शुरू किया है। इससे पहले चुनाव के लिए एनसीपी अध्यक्ष और राज्य के उप मुख्यमंत्री अजित पवार अपने विधायकों के साथ अंधेरी के the Lalit hotel से निकले। आपको बता दें कि एनसीपी अजित पवार के सैंतीस विधायक हैं। विधान परिषद के दो उम्मीदवार एनसीपी अजित पवार खेमे से चुनावी मैदान में हैं।
राज्य विधानमंडल के ऊपरी सदन के 11 सदस्य 11 सदस्यों को 27 जुलाई को सेवानिवृत्त हो रहे हैं और इन्हीं रिक्तियों को भरने के लिए ये चुनाव भी हो रहा है। महायुति ने नौ उम्मीदवार खड़े किए हैं तो वहीं महाविकास अघाड़ी ने तीन उम्मीदवार चुनावी मैदान में उतारे हैं। महाराष्ट्र में विधान परिषद का ये चुनाव इसलिए भी अहम है क्योंकि लोकसभा चुनाव के बाद एनडीए और इंडी गठबंधन के बीच पहला मुकाबला है और इस साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले इन चुनावों को अहम माना जा रहा है। और चलिए अब बात दिल्ली की, जहाँ दिल्ली में बिजली बिल बढ़ोतरी के विरोध में दिल्ली भाजपा पार्टी बिजली के बिल के खिलाफ सचिवालय पर प्रदर्शन कर रही है और मुख्यमंत्री से इस्तीफे की मांग कर रही है। इसी सिलसिले में दिल्ली में अरविंद केजरीवाल के खिलाफ कई जगहों पर पोस्टर लगाए गए हैं। पार्टी ने आरोप लगाया कि दिल्ली सरकार और बिजली कंपनियों ने साठगांठ कर जनता से पीपीएससी और पेंशन ट्रस्ट के नाम पर अतिरिक्त शुल्क वसूला है। दिल्ली सरकार बिजली कंपनियों के साथ मिलकर दिल्ली वासियों को दो तरह से लूट रही है। एक तरफ पीपीएसी के नाम पर आठ दशमलव सात पांच फीसदी बिजली के बिल में बढ़ोतरी की गई, तो वहीं दूसरी ओर पेंशन के नाम पर सात फीसदी अतिरिक्त शुल्क लिया गया है। ये दोनों शुल्क बिल में बिना बताए बढ़ाए गए। इसके चलते दिल्ली के उपभोक्ताओं का बिजली बिल डेढ़ गुना बढ़कर आ रहा है और दरअसल बिजली के मूल्य में हुई बढ़ोतरी मई के महीने में जोड़ी जाएगी, यानी एक मई के बाद खर्च की गई बिजली का बिल बढ़े हुए दाम के साथ जोड़ा जाएगा। जुलाई में आने वाले बिलों में ये बढ़ोतरी नजर आएगी और ये एक मई से तीन महीने के लिए लागू रहेगी। इन सबके बीच में हैरानी की बात यह है कि दिल्ली इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन यानी डीईआरसी की ओर से बुनियादी बिजली शुल्क में कोई संशोधन नहीं किए जाने के बावजूद दिल्ली के लोगों को बिजली के बिलों में बढ़ोतरी का सामना करना होगा। साउथ और वेस्ट दिल्ली को बिजली की सप्लाई करने वाली बीएसईएस राजधानी पावर लिमिटेड का पीपीएसी पैंतीस दशमलव आठ तीन प्रतिशत तक बढ़ा है, जबकि ईस्ट और मध्य दिल्ली को बिजली सप्लाई करने वाली बीएसईएस यमुना पावर लिमिटेड का पीपीएसी सैंतीस दशमलव सात पांच प्रतिशत तक बढ़ा है, जबकि नई दिल्ली नगर पालिका परिषद एनडीएमसी जो शहर के सबसे पौश इलाकों में पावर सप्लाई करती है, उसका पीपीएसी सबसे ज्यादा अड़तीस दशमलव सात पांच फीसदी है। और वहीं कर्नाटक में भाजपा नेताओं ने मैसूर में हुए कथित जमीन घोटाले मामले में कर्नाटक के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। मैसूर अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी से जुड़े कथित घोटाले मामले में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष विजयेंद्र की अगुवाई में नेताओं से प्रदर्शन नेताओं ने प्रदर्शन किया। ये मामला Mysore urban development authority MUDA की ओर से शहर की प्राइम लोकेशन पर जमीन आवंटन से जुड़ा है, जिसमें कर्नाटक सीएम की पत्नी को कथित रूप से सभी नियमों को ताक पर रखकर लगभग चार हजार करोड़ रुपए के प्लॉट दिए जाने के आरोप लग रहे हैं।
और वहीं सुप्रीम कोर्ट ने हाथरस भगदड़ मामले पर सुनवाई से इनकार कर दिया है। अदालत ने याचिकाकर्ता को हाईकोर्ट जाने की को कहा है। हालाँकि शीर्ष अदालत ने कहा कि ये निश्चित तौर पर चिंताजनक मामला है, लेकिन उच्च न्यायालय इस पर आदेश जारी करने में समर्थ है। वकील विशाल तिवारी की तरफ से दाखिल याचिका में घटना की जांच सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की निगरानी में कराने की मांग की गई थी। और वहीं दिल्ली सचिव दिल्ली विश्वविद्यालय के एलएलबी के छात्रों को मनुस्मृति पढ़ाने वाले मामले पर केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि ऐसा प्रपोजल आया था, लेकिन वो रिजेक्ट किया जा चुका है। साथ ही उन्होंने कहा कि हम सभी अपने संविधान के प्रति भविष्यवादी दृष्टिकोण के प्रति प्रतिबद्ध हैं।
There was some information Manusmriti will be part of uh, law faculty course. I have inquired. I have talked to Delhi University Vice Chancellor and uh, he assured me some law faculty member have proposed some uh, changes in their jurisprudence chapter. But when the proposal came to in front of Delhi University administration, today, in fact, today there is a uh, academic council meeting. There is no uh, endorsement of any such proposal in the proper authentic body of academic council. Yesterday only, Vice Chancellor rejected that proposal. We all are committed to our constitution. We all are committed to our uh, futuristic look, futuristic approach. Government is committed to uphold the true spirit and the letter of constitution. There is no question of question arising to uh, include any any uh, controversial portion of any script.
और वहीं देश के कई राज्यों में बाढ़ तो कहीं पर भारी बारिश को लेकर मौसम विभाग की तरफ से अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने आज मुंबई समेत पूरे उत्तर पूर्वी भारत में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग का कहना है कि अगले दो दिनों तक अलग अलग राज्यों में भारी बारिश होगी। कोंकण और गोवा, मुंबई समेत मध्य महाराष्ट्र और तटीय कर्नाटक, गुजरात, कर्नाटक के दक्षिण में भीतरी इलाकों में आज से लेकर 15 जुलाई तक भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। और वहीं उत्तर प्रदेश में नदियों का जलस्तर लगातार बढ़ने से 12 जिले बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। कई गांवों का संपर्क सड़क से कट चुका है। इन जिलों के 633 गाँव की सात लाख सतानवे हजार एक सौ छिहत्तर जनसंख्या बाढ़ से प्रभावित है। सबसे ज्यादा शाहजहांपुर, पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, बदायूं, बरेली, बहराइच, श्रावस्ती, बाराबंकी, अंबेडकर नगर, अयोध्या, गोंडा और बलरामपुर इससे प्रभावित हैं। शाहजहांपुर में खन्नौत नदी के बाद गर्रा नदी की बाढ़ ने कहर बरपाया है। गर्रा नदी का पानी लखनऊ दिल्ली राष्ट्रीय राजमार्ग पर आने से यातायात भी बंद कर दिया गया है।
और यूपी के बाद अब बात असम की करेंगे, जहाँ बारिश कम होने की वजह से बाढ़ की स्थिति में थोड़ा बहुत सुधार देखने को मिल रहा है। ब्रह्मपुत्र नदी के कुछ प्रमुख स्थानों और सहायक नदियों में दिसांग और कुशियारा का जलस्तर अभी भी खतरे के निशान से ऊपर ही बह रहा है। वहीं राज्य के करीब तेरह दशमलव नौ लाख लोग अभी भी बाढ़ से प्रभावित हैं। राज्य के 26 जिलों के ढाई हजार से ज्यादा गाँव अभी भी जलमग्न हैं। इकतालीस हजार से ज्यादा लोग बाढ़ से पीड़ित, बाढ़ पीड़ित जो है वो दो सौ निन्यानवे राहत शिविरों में रह रहे हैं। असम में बाढ़ से मरने वालों की संख्या फिलहाल तिरासी है। बीते कल बाढ़ के कारण कोई हताहत नहीं हुआ। और चलिए अब बात उत्तराखंड की, जहाँ उत्तराखंड में जोशीमठ के पास भारी बारिश के कारण बद्रीनाथ राष्ट्रीय राजमार्ग 60 घंटों से अधिक समय तक अवरुद्ध रहा। फंसे हुए वाहन और तीर्थयात्री मार्ग खुलने का इंतजार कर रहे हैं। स्थानीय निवासी और व्यवसायी लोगों की मदद कर रहे हैं। भारतीय सेना ने भी तीर्थयात्रियों के लिए लंगर स्थापित करके समर्थन बढ़ाया है। वहीं नेपाल में भीषण भूस्खलन के कारण दो बस त्रिशूली नदी में गिर गई। इन दोनों बसों में पैंसठ यात्री सवार थे, जिनमें सात भारतीय और अन्य सत्रह यात्री त्रिशूली नदी में बह गए। चितवन के मुख्य जिलाधिकारी इंद्रदेव यादव ने बताया कि काठमांडू से रौतहट की ओर जा रही एक बस में इकतालीस लोग सवार थे और बीरगंज से काठमांडू जाने वाली दूसरी बस में चौबीस लोग सवार थे। यह हादसा आज सुबह करीब तीन बजकर तीस मिनट पर हुआ। फिलहाल घटनास्थल पर बचाव अभियान का काम जो है वो अभी भी जारी है। और वहीं नेपाल के प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल ने इस हादसे पर दुख जताया है। उन्होंने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट कर कहा कि नारायणगढ़ मुगलिन सड़क खंड पर भूस्खलन में बस के बह जाने से लगभग पांच दर्जन यात्रियों के लापता होने की रिपोर्ट और देश के विभिन्न हिस्सों में बाढ़ और भूस्खलन के कारण संपत्तियों के नुकसान से बहुत दुखी हूं। गृह प्रशासन सहित सरकार की सभी एजेंसियों को यात्रियों की खोज और प्रभावी बचाव का निर्देश दिया गया है। और चलिए इसी के साथ खबरों में आगे बढ़ेंगे। आपको बता दें कि अब हरियाणा भी बनेगा एनीमिया मुक्त। जी हां, एनीमिया मुक्त भारत के तहत एनीमिया मुक्त हरियाणा बनाने की भी शुरुआत हो चुकी है। हरियाणा में नूंह जिले के गंगोली गांव में एनीमिया स्क्रीनिंग कराई गई, जिसमें काफी संख्या में ग्रामीणों ने अपने स्वास्थ्य की जांच कराई। बिश्नोई सर्वोदय ग्रामोद्योग सेवा संस्थान द्वारा बीपीसीएल की मदद से आयोजित इस तरह के हरियाणा में 35 एनीमिया स्क्रीनिंग कैंप और भी आयोजित किए जाएंगे। पेश है हमारे संवाददाता गिरीश निशाना की ये खास रिपोर्ट।
एनीमिया मुक्त भारत के सपने को साकार करने के लिए हरियाणा में भी अहम कदम उठाए जा रहे हैं। जी हां, एनीमिया मुक्त हरियाणा बनाने के लिए सरकार के साथ साथ गैर सरकारी संगठन भी इसमें अपनी अहम भूमिका निभा रहे हैं। बिस्नौली सर्वोदय ग्रामोद्योग सेवा संस्थान यानी बीएसजीएसएस द्वारा भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के सहयोग से हरियाणा के नूंह जिले के गंगोली गांव में एक निशुल्क स्वास्थ्य जांच शिविर का आयोजन किया गया। इस शिविर में एनीमिया को लेकर ग्रामीणों के रक्त की जांच की गई।
तो बिस्नौली सेवा संस्थान उसके द्वारा सीएसआर पार्टनर है बीपीसीएल, उनके सहयोग से एक शिविर का आयोजन किया गया है और और इसका उद्देश्य है कि हम अपने ज़िले को एनीमिया मुक्त बनाएं। और जैसा कि विदित है कि हमारा मेवात ज़िला एक एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट में भी है, संपूर्णता अभियान में भी ये है और ये अभियान 4 जुलाई से लेकर 30 सितंबर तक लॉन्च किया गया है। और इसमें एनीमिया मुक्त भारत के लिए जो ये संस्था है, सेवा संस्थान है, इसका बहुत अच्छा कार्य है।
गंगोली गांव में बीएसजीएसएस द्वारा बीपीसीएल की मदद से पहले ही एक जन आरोग्यम केंद्र स्थापित किया गया है ताकि बीएसजीएसएस स्थानीय लोगों को व्यापक स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध करा सके, लेकिन इन दिनों फोकस एनीमिया पर किया गया है।
भारत में बहुत महिलाएं जो हैं एनीमिया से पीड़ित हैं या रक्तहीनता हम लोग उनको बोलते हैं। ये एक एटीट्यूड से भी हो सकता है और जो पौष्टिक आहार ना खाने के वजह से महिलाओं में ज़्यादातर होता है। हीमोग्लोबिन की जो परसेंटेज कम हो जाती है उससे महिलाओं को एनीमिया होता है और जिस महिला के जिस महिला में एनीमिया होगा उससे अगर मतलब फिर वो डिलीवर करता है या जो बच्चा उनसे पैदा होता है उसकी मतलब संपूर्ण जो शारीरिक और मानसिक विकास ठीक तरह से नहीं हो पाती है।
इस निशुल्क स्वास्थ्य जांच शिविर में गंगोली गांव के लोगों ने एनीमिया की स्क्रीनिंग कराई, साथ ही लोगों को कुपोषण के प्रति भी जागरूक किया। इसी तरह से हरियाणा में एनीमिया स्क्रीनिंग के 35 और भी कैंप आयोजित किए जाएंगे।
भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन उनके सौजन्य से यहाँ पे 35 कैंप किए जाएंगे और इसमें 30,000 से भी ज़्यादा लोगों का निरीक्षण किया जाएगा। और जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे 16 प्रशिक्षण केंद्र नूंह ज़िला में हैं और वहाँ पे इसका फॉलोअप होगा। अगर एनीमिया बच्चों में और महिलाओं में और पुरुषों में एक अच्छी स्टेज पे चेक हो जाता है तो उसके बाद इनका ज़िंदगी इनकी ज़िंदगी खुशहाल रहती है। इनको प्रोटीन और मल्टीविटामिन के सप्लीमेंट्स दिए जा रहे हैं जिनका भी हीमोग्लोबिन लो होगा और उसके बाद उसका वक्त वक्त पे निरीक्षण किया जाएगा और इनका ब्लड लेवल ठीक किया जाएगा।
बीपीसीएल और बीएसजीएसएस द्वारा शुरू किए गए जन आरोग्यम केंद्र में मिल रही निःशुल्क स्वास्थ्य सुविधाओं और ग्रामीणों को पोषण युक्त आहार और रोग प्रतिरोधक शक्तिवर्धक पैक मिलने से ये काफी उत्साहित हैं।
हमारे गाँव में खून की जाँच हो रही है और खून की जाँच होगी तो सारी बीमारियों का पता चलेगा, तभी शरीर का विकास होगा।
एक गाँव नहीं कई गाँवों के लोग आते हैं। सारी फ्री सेवा है।
सबकी जाँच हो रही है।
खूब बढ़िया हो रही है खूब बढ़िया दवाई मिल रही है।
बिस्नौली सर्वोदय ग्राम उद्योग सेवा संस्थान एक गैर सरकारी संस्था है जो देश के कई हिस्सों में अब तक कई जन आरोग्यम केंद्र स्थापित कर चुकी है। ये संस्था पिछले दो दशक से ज्यादा समय से दिल्ली, उत्तर प्रदेश, पंजाब और हरियाणा समेत कई राज्यों में महिला सशक्तिकरण के साथ साथ लोगों तक बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएँ पहुँचाने में प्रयासरत है। Girish Nishara, DD news, Nuh, Haryana.
और वहीं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में यूपी आम महोत्सव 2024 का आगाज किया। इस महोत्सव में आम की कई प्रजातियाँ प्रदर्शित की गई हैं। इस दौरान मुख्यमंत्री योगी ने आम महोत्सव में लगे स्टॉलों का निरीक्षण कर उनकी खासियत को भी जाना। और इसी के साथ फिलहाल मेरे साथ इस बुलेटिन में इतना ही। ब्रेक के उस पर देखिए हमारा खास कार्यक्रम एक्सप्रेस हंड्रेड सहयोगी भावना के साथ। नमस्कार।